क्या बेरिय टम के में डेट से सिर्फ आट से नौ किलोमेटर की ड्राइफ पर एक्सोपचीस इसक्वारियर का प्लॉट और दोस इसक्वारियर का विला हासिल करना चाहते हैं स्ससालाम अलेकुम progressive realistic builders and developers साथ मैं हूं आपकी मैं अस्पानिसुमेरा पॉरेशी सेग्मेंट है जाने बहरीया with progressive realistic builders and developers सेग्मेंट के हवाले से आपको बहुत अच्छी तरीके से मालुमात हो चुती होच्छी हैंगी की सेग्में डिफरेंट क्रेसं को लेकर चल रहे हैं आज की सेग्मेंट में हम बात करेंगे प्रिसंट 10 के हवाले से पहले हम आपके कितनक में 9 वीडियो से 80 पेश कर चुके हैं जिसमें हमने 9 प्रिसंट पर डिसकस किया है आज के सेग्में हम बात करेंगे present 10 के हवाले से और इस present में कितनी categories के plots यहाँ पर available हैं कितनी square years के plots फिलास यहाँ पर आपको मिलेंगे present 10 की दो types है present 10 A, 10 B कौन सी type आपको height पर मिलेगी, कौन सी type जो है present 10 की आपको depth मिलेगी इसके लावास हम इस segment में आपको street view देंगे present 10 का और इस बख current market situation क्या जा रही है present 10 की प्लस यह कि यहाँ पर इस बख construction, development की क्या सुरतेहाल है आपको यह भी बताएंगे present 10 के near most conforms ये areas मौझूर दें और अगर आप इसमें investment करते हैं तो future में आपको कितना benefit खासर देगा मिलेंगे जो कि 11,5 एकर पर हैं दो आशारिया 39 एकर पर आपको maintenance office मिलेगा पुलिस सेशन आपको मिलेगा telephone exchange आपको यहाँ मिलेगा फाइल ब्रेकरेट को office यहाँ पर आपको मिलेगा और इसके लावा 10,49 एकर पर आपको reserved area भी मिलेगा प्रिसंट 10B के 125 स्कुरियाट के plots 2,99 की एक बड़ी मस्जिद के साथ रोड नमबर 8 से जो के 60 फिट चौड़ी बड़ी रोड है इसके साथ आपको 10,49 एकर के reserved area के साथ सराउंड करते हैं जबकि जो दूसरी मस्जिद है वो इस प्रिसंट के बिलकुल बीचो बीच है जो के इस सिफर अशारिया 58 एकर पर 6 और साथ नमर की रोड के बीच में मिलेगी पब्लिक बिल्डिंग आपको दो की तादाद में मिलेंगी जो की बिलतर्तीब शिमाल और जुनूब में हैं और 24,99 एकर और 3,12 एकर के साथ मौजूद हैं अगर हम बात करें फ्रॉम नॉर्थ 41 प्लॉट आपको 11,95 एकर शिमाल की जानेब इंस्टिटुशनल जोन की साथ मिलेंगे 35 प्लॉट आपको 24,99 एकर की पब्लिक बिल्डिंग की साथ आपको मिलेंगे इसी तरह से 13 प्लॉट 12,99 एकर की मस्ज़िद के साथ नौर्थ फेसिंग पर आपको मिलेंगे 10 प्लॉट आपको सिफर आशारी अठावन के मस्जिद के साथ आपको नौर्थ फेसिंग पर ही मिलेंगे 78 प्लॉट यानि 78 प्लॉट आपको 300 प्रोपोस्ट रोड्स पर कमर्शल प्लॉट के साथ आपको मिलेंगे 10 प्लॉट कमर्शल प्लॉट 14 एए एवन्यू वाइड रोड पर प्लॉट के बारे में आपको बताते चलें कि यहां पर प्रिसंट में पॉजशन दिया जा चुका है फैमिज यहां पर रह रही हैं और इसके लावा हम आगर आपको रेट्स के बारे में बताएं तो 2016 से अब तर जो कीमत में फराका आया वो यह कि इसकी जो ऑफिशल तरह लाग 25,000 रॉपै ती आज कल मार्केट में प्रिसंट 10 में जो प्रॉट आपको मिलता है वो 32 लाग में मिल जाएगा रेट्स के हम आपको बताते चलें कि इसमें फ्लक्ट्वेशन जो आता रहता है तैन भी में हम आपको यह भी बताते चलें कि यहां पर दो से तीन रेट्स जो हैं वो बहुत ज्यादा रिजनिबल हैं क्यूंकि सेम साइज के प्रिसंट 2 में भी तकरीबन 200 स्क्वार यार्ड्स के वो विलास बने हुए हैं जिनको काईब विलास कहा जाता है वहां पर एक करोर का विला जो है वो प्लस माइनस के साथ आपको मिलता है यहां कर्षा वी दिजा जो है वो बिलकुल नेर तूफिनिशन पर है नीर मोस् ठेसंट में प्रिसंट 10 के पास आपको प्रेसंट मिलते हैं व आपको ली ब्लॉक मिलेगा बेरिया हैट की बिल्दिंग्स आपको यहां मिलेगे जो के नेरस्ट है अं प्रिसंट 11a 11b भी आपको मिल एक तरफ आपको गॉल्फ सतील मिलता है जिना एवन्यों से तक्रीबन डिर्ड किलोमेटर की ड्राइफ की तरफ आपको अंदर की तरफ जाना पड़ता है अगर हम इस वक्त बिल्ट इन प्रॉपर्टी में इंवेस्मेंट के ट्रेंड के तौर पर रहने के लिए बात करें तो बहुत ज़्यादा प्राइम एडिया है जी विए बस आज की सेग्मेंट में जाने बहरें में आपको हमने तफसिलात दी हैं अबाउट प्रेसंटेंट के हवाले से कंस्ट्रक्शन डेवलेप्रेंट के हवाले से स्ट्रीट व्यू के हवाले से अब आप जान चुके हैं कि प्रेमिल्स यहां पर मूव कर रही है शॉपिंग गैलरी यहां पर एक्टिव है यहां पर फ्यूचर में बहुत अच्छी आपको स्रॉंग बेनिफिट हासल होंगे अगर आप यहां पर इंवेस्मेंट का डिसाइड करते हैं दूसी तरफ हम यह भी आपको बताते चलेंगे यह फर्दर किसी भी किसम की डिटेल्स के लिए बाइंग एंड सेलिंग के लिए आप स्कॉल में भी के कांटेक्ट नमर पर राबता भी कर सकते हैं मजीद अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल की बटन को क्लिक करना मत दूलेगा